अजमेर के अलवर गेट थाना शित्र इस्थित मदार जेपी नगर में टैंड की दुकान के गोदाम में आग लगने से सारा समान जलकर खाक हो गया सोमवार अलसुबह लगी आग के कारणों का फिलहाल कोई पता नहीं लग पाया है लेकिन अगनीशमन विबाग वे अलवर गेट थाना पुलिस की मदद से आग पर काबू पा लिया गया है अलवर गेट थाना प्रभारी सुनीता गुजर ने बताया की टैंड की दुकान नगरा शेत्र में रहने वाले राजकुमार कोली की बताई जा रही है संबध वाय शोट सर्किट से दुकान में आग लगी है इसकी सूचना मिलने पर अगनीशमन विबाग की टीम वे अलवर गेट थाना पुलिस की मदद से आग पर काबू पा लिया गया लेकिन दुकान में रखा सारा समान जलकर खाक हो गया इस समंध में पुलिस ने मुकदमा दर्ज करती हुए जान शुरू कर दी है जेपी नगर राश्री गारडन के सामने रातरी में करीब इन पांच बज़े है इतला मिली कि टेंट आउस की दुकान में आग लगी है तो तुरंत फायर बिल्गेट को रवाना कर हम मोके पे आए वोके पे फायर बिल्गेट आएगी और आज पास के लोगों की साहत आजम ने उसको आग को बिज़वाया दुकान मालिक के का पी नुकसान हुआ है अभी नुकसान का आंकलन नहीं कर पाये है अभी वो दुकान मालिक बता पाएगा इतना नुकसान है हमको नी पता माई बाद तो सुमें माच बजे फोन आए था कि तुमाही निकल रही है दुकान से जब मेरा एस्पेंट भागे में इनको फोन किया तो यह बोले कि दुकान में पुरी आग लग गए मैं मेरे देवर के साथ आई हमने देगा सब कुछ जल के मरबाद हो गया तब कुछ मेने रहा लब कितिना मालता हमने तरे यह पाथ साथ लाग को करा मालता हमने तरे नहां बता है जैश्री